Subscribe कीजिए Biostudy with Nikhil YouTube channel को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
So hi friends, welcome to Biostudy with Nikhil YouTube channel. Here we learn biology in simple way. So class 12th biology का जो टेस्ट सीरीज है ये हमारा शुरू है 2020 एंड 21 एग्जाम के लिए, ठीक है। 2020 एंड 21 एग्जाम के लिए जो पेपर होगा उसके अकॉर्डिंग हमने ये टेस्ट ली थी। सो ये हमारे टेस्ट नंबर जो फर्स्ट थी जिसकी ये आंसर शीट है, ये आंसर शीट का जो है वो सेकंड पार्ट है। आंसर शीट का फर्स्ट पार्ट हमने बना दिया है जो कि आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, और ये आंसर शीट का सेकंड पार्ट है, ठीक है। तो हमने जो टेस्ट ली थी फर्स्ट वाली वो हमारी फर्स्ट चैप्टर के ऊपर थी biology के, जिसका नाम है reproduction in lower and higher plants. मतलब कि प्लांट्स के अंदर, lower plants के अंदर एंड higher plants के अंदर कैसे रिप्रोडक्शन होता है, मतलब कि कैसे उसके इंडिविजुअल्स बढ़ता है। ये चैप्टर आपको ये पढ़ना है। इसके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और उसके बाद स्ट्रक्चर ऑफ फ्लावर, उसके बाद डबल फर्टिलाइजेशन इन एंजियोस्पर्म, ये सारे टॉपिक आपको थे इस चैप्टर के अंदर। और इस चैप्टर के ऊपर हमने डिटेल में जो है ONE SHOOT VIDEO बनाया है, मतलब कि एक ही चैप्टर के अंदर पूरा का पूरा जो अपने पॉइंट्स है वो क्लियर कर दिए जा, जिससे क्या होगा तो आपकी जो syllabus है वो जल्दी क्लियर होगा एंड आपका टाइम बचेगा। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो एंड साथ ही साथ जो बेल आइकन है उसको भी हिट करो, because वो नोटिफाई करेगा जब भी हम फ्यूचर में न्यू वीडियोज़ अपलोड करेंगे तब। तो ये जो है आंसर शीट जो है इसका पार्ट टू है। आंसर शीट का फर्स्ट पार्ट हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। तो अभी यहाँ पर जो आंसर शीट सेकंड पार्ट है इसके अंदर हम लॉन्ग आंसर क्वेश्चन को देखेंगे, ठीक है। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन जो है वो हमारे बाकी थे, वो हम ये जो पार्ट टू आंसर शीट के इसमें देखेंगे। तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो लॉन्ग आंसर क्वेश्चन है इसमें जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था वो था 17 नंबर का, what are the different, मतलब what are the three types of endosperm and describe them brief. मतलब कि जो एंडोस्पर्म है उसके आपको क्या करना है तो थ्री टाइप्स बताने हैं एंड उसको जो है ब्रीफली आपको एक्सप्लेन करना है। ब्रीफ बोले तो एकदम डिटेल में, ठीक है, because ये जो है ये 16 मार्क के लिए आपको लॉन्ग आंसर क्वेश्चन हमने डाला था, टोटल आपकी 36 मार्क की टेस्ट हुई थी। तो अभी इसके अंदर जो फोर क्वेश्चन है, मतलब 36 मार्क के लिए जो है फोर क्वेश्चन दिए गए हैं, मतलब कि एक जो क्वेश्चन है वो कितने मार्क का है तो फोर मार्क का है, ठीक है। तो फोर मार्क के लिए आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर लिखना पड़ेगा, इस तरीके से जो है आपको लिखना पड़ेगा। तो अभी यहाँ पर जो है हमको देखना है, तो अभी देखो यहाँ पर फर्स्ट वाला जो टाइप है वो है nuclear endosperm. So there are three types of endosperm. Endosperm के जो है वो थ्री टाइप्स होते हैं। तो सबसे पहला जो टाइप है ना वो है न्यूक्लियर एंडोस्पर्म। न्यूक्लियर एंडोस्पर्म देखो, most common type of endosperm. ये कैसा है तो ये मोस्ट कॉमन टाइप है एंडोस्पर्म का, ठीक है। तो बहुत सारे प्लांट्स के अंदर ये ऐसा एंडोस्पर्म फॉर्म होता है, उसको हम बोलते हैं न्यूक्लियर एंडोस्पर्म। मतलब कि एंडोस्पर्म के थ्री टाइप्स होते हैं, जिसमें कि फर्स्ट वाला जो है वो न्यूक्लियर एंडोस्पर्म है और ये मोस्ट एंडोस्पर्म है, मतलब कि मोस्ट कॉमन बोलो तो सभी प्लांट के अंदर ये कॉमन होता है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स के अंदर न्यूक्लियर एंडोस्पर्म ही होता है। एंडोस्पर्म क्या होता है तो एंजियोस्पर्म होता है, मतलब कि एंजियोस्पर्म्स क्या, तो ऐसे प्लांट जिसके अंदर सीड एंक्लोज होती है, उसके ऊपर मतलब कि ये सीड है उसके ऊपर जो फ्रूट होता है उसको हम बोलते हैं एंजियोस्पर्म। और इस एंजियोस्पर्म के अंदर जो है वो डबल फर्टिलाइजेशन होता है, जिसमें कि क्या होता है तो फ्रूट फॉर्म होता है एंड मतलब कि सीड फ्रूट बनेगा एंड उसके साथ साथ एंडोस्पर्म बनेगा। और एंडोस्पर्म जो है वो क्या करेगा बाद में न्यूट्री मतलब न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेगा जो सीड को, ठीक है। बाद में जब वो जर्मिनेट होगा तब उसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने का काम एंडोस्पर्म करेगा। इसलिए एंडोस्पर्म बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके थ्री टाइप्स होते हैं। फर्स्ट वाला है न्यूक्लियर एंडोस्पर्म, ये मोस्ट कॉमन है, ये अभी हमने देखा। उसके बाद देखो ये कैसे फॉर्म होता है। During the formation of nuclear endosperm primary endosperm nucleus, ये जो है पीएन मतलब प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, ये क्या होगा, undergoes free nuclear division. Free बोले तो न्यूक्लियस का जो है किधर भी ऐसा डिवीजन हो जाएगा, मतलब कि फ्री, ठीक है, कोई यहाँ पर मतलब कि लॉन्जिट्यूडनल नहीं है, वर्टिकल नहीं है, फ्री न्यूक्लियर डिवीजन हो जाएगा। Forming a large number of triploid nuclei, और थ्री मतलब कि ट्रिप्लॉइड न्यूक्लियाई जो वो फॉर्म होंगे लार्ज नंबर में, and which remain freely suspended in the common cytoplasm, और वो जो है वो साइटोप्लाज्म के अंदर ऐसे फ्रीली कहाँ पर भी सस्पेंडेड बोले तो रहेंगे। ओके, एंड यहाँ पर देखो in a common cytoplasm of central cell, जो सेंट्रल सेल है उसके साइटोप्लाज्म के अंदर ये जो है वो फ्रीली सस्पेंडेड रहेंगे। देन उसके बाद है a central vacuole pushes the nuclei in toward periphery. बाद में जो सेंट्रल वैक्यूल रहेगा जो कि सेल के अंदर होता है वो क्या करेगा, उस न्यूक्लियाई को जो है वो पेरीफेरी बोले तो आउटर साइड में, कौन से साइड में, तो आउटर साइड में उसको क्या करेगा तो पुश करेगा, ठीक है, तो आउटर साइड में उसको ले जाएगा फ्री न्यूक्लियाई को, ठीक है। उसके बाद क्या होगा देखो, later on wall formation takes place, बाद में क्या होगा तो वॉल फॉर्म होगी एंड अराउंड दीज न्यूक्लियाई, मतलब कि सबसे पहले क्या होता तो फ्री न्यूक्लियर डिवीजन हुआ, बहुत सारे न्यूक्लियाई बन गए और वो साइटोप्लाज्म में वैसे ही मतलब कि फ्री मूवमेंट कर रहे थे, उसके मोबाइल उनकी मूवमेंट हो रही थी, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ तो वैक्यूल ने क्या किया, उसको पेरीफेरी साइड में ले लिया और पेरीफेरी साइड हो जाने के बाद उसकी क्या बन गई, वॉल फॉर्म हो गई एंड मतलब कि takes place around the nuclei, ये न्यूक्लियाई जो थी फ्री उसके ऊपर जो है वॉल फॉर्म हो गई। Okay, and to form a unicellular cellular mass, sorry cellular mass, मतलब कि सेल से बना हुआ मास उन्होंने फॉर्म किया, वो जब उसके ऊपर जो है वो सेल वॉल मतलब कि वॉल फॉर्मेशन हुआ तब वो क्या बन गया तो सेलुलर मास बन गया। And it is seen in the plant, ये कौन से प्लांट के अंदर दिखता है तो ये दिखता है मेज के अंदर, सनफ्लावर के अंदर, व्हीट के अंदर एंड कोकोनट के अंदर। सो ये प्लांट्स है जिसके अंदर न्यूक्लियर एंडोस्पर्म पाया जाता है। तो यहाँ पर थ्री टाइप्स है एंडोस्पर्म के, उसमें का जो फर्स्ट है न्यूक्लियर एंडोस्पर्म वो यहाँ पर खत्म होता है। मैंने आपको बताया वो कैसे फॉर्म होता है, ठीक है। तो पीईएन मतलब प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, ये ध्यान में रखो। उसके बाद फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होगा, उसके बाद वो पेरीफेरी साइड में चली जाएंगी, इस तरीके से जो है वो यहाँ पर न्यूक्लियर एंडोस्पर्म फॉर्म होगा।
उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है cellular endosperm. So cellular endosperm हमारा सेकंड टाइप है। So in this type endosperm the triploid primary endosperm nucleus undergoes nuclear division. ये भी न्यूक्लियर डिवीजन होगा इसके अंदर भी, फॉलो बाय साइटोकाइनेसिस। साइटोकाइनेसिस बोले तो division of cytoplasm. Okay, so division of cytoplasm को हम क्या बोलते हैं तो साइटोकाइनेसिस बोलते हैं। और इसकी जगह पर अगर कैरियोकाइनेसिस होता मतलब कि डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस, ये ध्यान में रखो, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर सेलुलर एंडोस्पर्म में क्या होगा तो ट्रिप्लॉइड जो होगा टीपीएन बोले ट्रिप्लॉइड प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस जो है वो यहाँ पर पीईएन, ठीक है, तो वो क्या होगा undergoes nuclear division, nuclear division में जाएगा, मतलब उसका न्यूक्लियस के अंदर डिवीजन होगा सिंपल में, एंड उसको kite followed by the cytokinesis, sorry cytokinesis, ठीक है, तो फॉलोड बाय मतलब उसके बाद साइटोकाइनेसिस होगा। साइटोकाइनेसिस बोले तो division of cytoplasm, cytoplasm divide हो जाएगा। देखो इस तरीके से, देखो सबसे पहले क्या हुआ तो ये जो है न्यूक्लियस उसका डिवाइड हुआ, उसके बाद जो साइटोप्लाज्म भी डिवाइड हो गया। उसके बाद देखो, देखो owing to leads the development of endosperm occurs in the cellular form. Okay, in the cellular form, ये डेवलपमेंट जो है वो सेलुलर फॉर्म के अंदर होती है। ये देखो सेलुलर, ओके, बाद में की जो डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाएगी, and it is less common, ये लेस कॉमन है, मतलब कि बहुत सारे प्लांट्स के अंदर ये दिखता नहीं है, बोले तो कॉमन नहीं है। And seen in dicot plant, dicot plant बोले तो ऐसी प्लांट जिसकी सीड दो पार्ट में डिवाइड होती है उसको हम बोलते हैं डाइकॉट, और ये डाइकॉट प्लांट्स के अंदर जो है वो पाए जाते हैं। ओके, प्लांट्स लाइक धतूरा, उसके बाद है प्यूटिनिया एंड बाल्सम, ये जो थ्री प्लांट्स है, ये थ्री प्लांट्स के अंदर जो है वो सेलुलर एंडोस्पर्म होता है, ठीक है। तो ये आपको समझ के लेना है। तो ये हो गई इसकी डायग्राम अच्छे से, जो आपको सिंपल में मैंने जो है डायग्राम स्पेसिफिक जो है मतलब प्रेजेंटेशन ही ऐसा बनाया है जो आपको जो इजीली अंडरस्टैंड हो, ठीक है। तो ये हो गया सेलुलर एंडोस्पर्म, जो कि हमारा सेकंड टाइप था एंडोस्पर्म का। उसके बाद देखो आगे देखेंगे, और देन थर्ड है हमारा हेलोबियल एंडोस्पर्म, ठीक है। तो हेलोबियल एंडोस्पर्म देखो, so in helobial type of endosperm क्या होता है, the first division of the primary endosperm nucleus that is PEN followed by the formation of cell wall, मतलब कि फर्स्ट में सेल वॉल फॉर्म होगी। क्या फॉर्म होगी? फर्स्ट में सेल वॉल, और ये जो प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस होगा मतलब कि पीईएन बोले तो प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, वो जो है वो बाद में वॉल फॉर्म हो जाएगी उसके अंदर सबसे पहले। ओके, फर्स्ट डिवीजन होगा इसका। एंड ओइंग टू दिस, उसके बाद क्या होगा, the central cell it is divide into a large micropylar cell and small chalazal end, मत चलाजल सेल, ठीक है। तो ये जो सेंट्रल सेल होगी इसके दो पार्ट हो जाएंगे, एक बोले तो माइक्रोपिलर जो सेल है लार्ज माइक्रोपिलर सेल बन जाएगा, मतलब दो इसमें, एंड दूसरा चलाजल सेल, बोले तो सेंट्रल सेल दो सेल में डिवाइड हो जाएंगी, एक large micropylar cell and second small chalazal cell, ठीक है। तो ये बन गई स्मॉल मतलब कि small chalazal cell, large micropylar cells. तो दो सेल्स यहाँ पर बन गए सेंट्रल सेल्स, एक माइक्रोपिलर सेल, सेकंड चलाजल सेल। और चलाजल सेल कैसी है तो स्मॉल है, एंड माइक्रोपिलर सेल कैसी है तो लार्ज है। ये सेंट्रल सेल से डिवाइड हुआ है, इतना आपको ध्यान में रखना है। Then in both micropylar and chalazal chamber, ये दोनों चैम्बर में क्या होगा, the further development of the endosperm is a nuclear type. उसके बाद ये दोनों सेल के अंदर, मतलब चलाजल सेल के अंदर एंड माइक्रोपिलर सेल के अंदर, उसके अंदर के बाद में डेवलपमेंट कैसे होगी, न्यूक्लियर टाइप।
बोले तो जो कि हमने फर्स्ट में देखा था, ठीक है। तो फर्स्ट में जो न्यूक्लियर टाइप देखा था उसके अंदर जो जैसी डेवलपमेंट थी वैसे ही इसके अंदर भी डेवलपमेंट होती है, यही आपको जो है वो ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा हेलोबियल एंडोस्पर्म। सो देखो this is a type of embryo development is seen in the plants that is Asphodeaceae. ये एस्पोडिएसिस जो प्लांट इसके अंदर ये जो है वो सीन होता है, मतलब कि दिखता है। तो एस्पोडिएसिस ऐसा अगर आप गूगल पे सर्च करोगे तो आपको सिंपली प्लांट्स का जो है वो यहाँ पर इमेज मिल जाएगा और जिससे आपको पता चल जाएगा ये कौन सा प्लांट है। तो वो आपके लिए एक्टिविटी है, ठीक है। तो इसलिए वो आप एक्टिविटी के थ्रू करो। तो ये जो है वो एलो हेलोबियल एंडोस्पर्म के डायग्राम्स है। तो आपको मतलब कि ऐसा क्वेश्चन आता है तो describe the types of three types of endosperm in brief, तो आपको वो 4 मार्क के लिए आएगा, मतलब कि लॉन्ग आंसर में। और इसके अंदर आपको क्या करना पड़ेगा तो तीनों के टाइप देने पड़ेंगे, उनकी थोड़ी इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी एंड साथ में डायग्राम मस्ट है। अगर डायग्राम उसको आपको ड्रॉ करनी ही पड़ेगी, ओके, जिसको डायग्राम नहीं वो सवाल उसमें आएगा ही नहीं, बिकॉज वो डायग्राम उसको चाहिए, बिकॉज 4 मार्क का क्वेश्चन है तो उसको आपको डायग्राम निकालनी ही पड़ेगी। तो ये इसकी डायग्राम आपको यहाँ पर निकालनी है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा हेलोबियल एंडोस्पर्म जो कि थर्ड टाइप था। उसके बाद जो हमारा सेवन एटीन नंबर का क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वो हमारा खत्म हो गया 17 नंबर का क्वेश्चन। सो 18 नंबर का क्वेश्चन क्या है, explain the development of dicot embryo and development of embryo in angiosperm. मतलब कि आपको क्या करना है, डाइकॉट एम्ब्रियो बताना है, उसकी एक्सप्लेन डेवलपमेंट बतानी है एंड बाद में क्या बताना है, development of embryo in angiosperm और एंजियोस्पर्म के अंदर, मतलब कि दोनों भी, ठीक है। तो डाइकॉट में बताना है, मोनोकॉट होता है, डाइकॉट होता है। अभी हम डाइकॉट ले रहे हैं। डाइकॉट बोले तो ऐसा प्लांट जिसके अंदर सीड दो पार्ट में डिवाइड होती है। The development of embryo from zygote is called as embryogenesis. Embryo की डेवलपमेंट होगी किससे, जाइगोट से, ठीक है। तो एम्ब्रियो बनेगा जाइगोट से and is called as embryogenesis. बोले तो एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हुआ उसको हम बोलेंगे एम्ब्रियोजेनेसिस। जेनेसिस बोले तो फॉर्मेशन, क्रिएट होना। एम्ब्रियो बन गया, किससे बन गया, जाइगोट से, उसको, उस प्रोसेस को हम बोलेंगे embryogenesis. The fusion of male gamete and female egg during fertilization. Fertilization में क्या होता है तो male gamete female gamete fuse होते हैं and result in the formation of diploid zygote. और डिप्लॉइड जाइगोट बनता है। डिप्लॉइड क्यों बनता है, बिकॉज जो मेल गैमेट है वो हेप्लॉइड होता है एंड जो फीमेल गैमेट है वो भी हेप्लॉइड होता है, और इन दोनों को मिला के बाद में क्या बनता है तो डिप्लॉइड जाइगोट बनता है। सो ये आपको जो है वो अच्छे से ध्यान में रखना है। उसके बाद देखो the zoospore undergoes transverse division. जो जूस्पोर होगा वो कैसा होगा, तो ट्रांसफर डिवीजन होगा उसके अंदर, कैसा, ट्रांसवर्स, ठीक है। तो सीधा डिवीजन होगा। देखो यहाँ पर ये फर्स्ट वाली सेल ऐसा ही यहाँ पर डिवीजन हुआ और बाद में क्या बनेगा देखो, to form a large basal cell toward toward the micropylar and small apical cell. मतलब कि एक क्या बनेगी तो लार्ज बेसल सेल, लार्ज बोले तो बेसल मतलब बीच मिडल में, देखो बेस बोले तो नीचे वाली, तो ये जो नीचे वाला पार्ट है ये वाला, ये देखो ये लार्ज है ऊपर से, तो ये कौन सी है तो लार्ज बेसल सेल है। एंड माइक्रोपिलर स्मॉल अपाइकल, ये ऊपर वाली की जो है वो स्मॉल अपाइकल सेल है, ठीक है। तो ये आपको समझ के लेना, ये लार्ज बेसल सेल, उसके बाद स्मॉल अपाइकल, उसको हम टर्मिनल सेल भी बोलते हैं, टुवर्ड द चलाजा। तो ये ऊपर की साइड चला जा, नीचे की नीचे की जो माइक्रोपिलर साइड, ठीक है, माइक्रोपिलर साइड, ऊपर की चलाजल साइड, जो कि हमने देखा था कौन से एनाट्रोपस ओवल के अंदर। आप एनाट्रोपस ओवल की डायग्राम देखोगे तो आपको सिंपल में ध्यान में आ जाएगा।
Okay, of the embryo sac, ये एम्ब्रियो सैक के अंदर ऐसा होगा। तो जो एम्ब्रियो सैक है ये ऐसा होगा, एम्ब्रियो सैक के अंदर बाद में डेवलपमेंट मतलब कि वो वहाँ पर जो है ऊपर वाली एक सेल बनेगी, नीचे वाली, ऊपर वाली कैसे होगी, टर्मिनल या फिर अपाइकल सेल हम उसको बोलते हैं, नीचे वाली बेसल सेल होगी और वो लार्ज होगी। एंड ये माइक्रोपिलार, ये मतलब कि माइक्रोपिलार साइड में होती है, टुवर्ड माइक्रोपिल, एंड जो ऊपर की होती है वो चलाजल साइड के, मतलब कि टुवर्ड चलाजल साइड में होती है, ठीक है। तो यही आपको ध्यान में रखना है। मतलब कि जूस्पोर क्या होगा तो ट्रांसफर डिवीजन होगा, दो सेल बनेंगी, एक लार्ज बेसल सेल, दूसरा स्मॉल अपाइकल सेल, ठीक है, उसको हम टर्मिनल सेल भी बोलते हैं। तो जो ऊपर मतलब कि लार्ज बेसल सेल होगी वो माइक्रोपिलर के तरफ होगी, एंड जो मतलब कि दूसरी थी यहाँ पर देखो टर्मिनल सेल, उसको हम स्मॉल अपाइकल सेल बोलते हैं, वो चलाजल साइड में होती है। देखो यहाँ पर चलाजल ऑफ एम्ब्रियो सैक, तो यही आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद this two cell structure is called as pro embryo, और ये दो सेल स्ट्रक्चर जब बनता है उसको हम प्रो एम्ब्रियो बोलते हैं। एंड the basal cell और सस्पेंसर इनिशियल, जो बेसल सेल है उसको हम क्या बोलते हैं, suspensor initial, undergoes repeated transverse division to form multicellular structure. बाद में इसमें क्या होगा, जो बेसल सेल होगी उसको हम क्या बोलते हैं, तो सस्पेंसर इनिशियल, इसके अंदर रिपीटेड ट्रांसवर्स डिवीजन होगा। रिपीट बोले तो one by one, one by one, मतलब आफ्टर बाय आफ्टर क्या होगा तो डिवीजन होता रहेगा एंड मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर बनेगा। मल्टी सेलुलर बोले तो बहुत ज़्यादा सेल्स, मेनी सेल्स से बना हुआ स्ट्रक्चर बोले तो मल्टीपल मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर। और अभी पहला दो सेल का स्ट्रक्चर था उसको हम प्रो एम्ब्रियो बोलते थे, यहाँ पर देखो प्रो एम्ब्रियो। अभी इसमें क्या हुआ तो मतलब रिपीटेटिव डिवीजन हुआ, बहुत सारे सेल जो है वो डिवाइड हो गए, दो के चार, चार के एट, ओके, चार के आठ बन गए, उसके बाद आठ के बाद सिक्सटीन बन गया। तो इस तरीके से क्या होगा तो रिपीटेटिव डिवीजन होगा एंड मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर बन जाएंगे। तो यहाँ पर सिंपली आप देखो ये दो सेल का था, ये फर्स्ट में वन सेल, उसके बाद इसके दो सेल बन गए, उसके बाद देखो यहाँ पर ऊपर में फोर सेल है, नीचे फोर सेल है, ये एक। तो इस तरीके से क्या होगा तो डिवीजन ऐसा हो जाएगा, ठीक है, रिपीटेटिव डिवीजन होगा। तो बाद में देखेंगे क्या होता है। तो देखो उसके बाद जो है क्या होगा, देखो the apical cell जो होगी वो एम्ब्रियोनल इनिशियल कहलाएगी, उसको हम एम्ब्रियोनल इनिशियल बोलते हैं। ओके, सो अपाइकल सेल या फिर embryonal initial of the pro embryo, pro embryo की बोले तो फर्स्ट में दो, दो सेल का एम्ब्रियो होता है उसको हम प्रो एम्ब्रियो बोलते हैं। उसकी जो अपाइकल सेल होगी मतलब कि ऊपर की सेल, ठीक है, अपाइकल सेल, उसको हम टर्मिनल सेल या फिर एम्ब्रियोनल इनिशियल बोलते हैं। तो वो क्या होगा, अंडरगोस ट्रांसफर डिवीजन, उसके अंदर ट्रांसफर डिवीजन होगा followed by the two vertical division, मतलब कि दो वर्टिकल डिवीजन उसके अंदर होगी at right angle to form an acute, मतलब कि ऑक्टेंट स्टेज। ऑक्टेंट स्टेज बोले तो ये डिवीजन हो जाने के बाद कैसी स्टेज होगी, ऑक्टेंट। ऑक्टेंट बोले तो कैसा कि एट सेल की जो है स्टेज बन जाएंगी, ठीक है। And from octant lower four cells from hypocotyl, जो ऑक्टेंट है बोले तो आठ सेल से ये बनती है, ठीक है, आठ सेल से। तो ये आठ सेल से क्या होगा, जो lower फोर सेल्स होगी वो कैसे होगी, वो हाइपोकैटिल, हाइपोकॉटिल बनाएगी एंड रेडिकल, ठीक है। तो जो फोर सेल होंगी, कौन सी four cells, lower four cell, वो क्या बनाएगी, from hypocotyl and radicle, while the four cells upper side from plumule and cotyledons. तो फर्स्ट में जो lower फोर सेल्स है वो क्या बनाएंगे, hypocotyl and after that radicle बनाएगी।
एंड दूसरी जो है अपर साइड में वो कौन सी सेल है, मतलब कि फोर अपर साइड वाले वो बनाएंगे प्लूम्यूल एंड कॉटिलिडॉन्स। तो आपको ध्यान में रखना है कि ऑक्टेंट जो सेल स्टेज होता है जिसके अंदर आठ सेल का स्ट्रक्चर बनता है। Then next देखो, the lower most cell of the suspensor is hypophysis. जो सस्पेंसर की लोअर मोस्ट सेल होगी उसको हम क्या बोलेंगे, hypophysis. And by its further division from part of radicle and root cap, वो क्या फॉर्म करेंगी, पार्ट ऑफ रेडिकल, रेडिकल का पार्ट एंड दूसरी बात रूट कैप की बात। ओके, सो जो रूट होता है उसके नीचे जो टर्मिनल में रूट कैप होती है जो क्या करती है, तो जो हमारे मतलब कि प्लांट्स को जो डेंजरस जो सब्सटेंस होते हैं उनको अंदर आने नहीं देती। ओके, रूट काम का वही काम होता है, तो वो रूट कैप होती है। उसके बाद देखो नेक्स्ट, सो हमने यहाँ पर देखा था the cells from upper sides of the octant divide repeatedly, उसके अंदर डिवीजन होगा repeatedly to form heart shape shape जो है हार्ट शेप फॉर्म होगा, which elongated further to form two lateral cotyledons. ये हार्ट शेप फॉर्म होगा, बाद में टू देखो ये ऐसे लैटरल कॉटिलिडॉन्स फॉर्म होगी, ये फर्स्ट वाला ये सेकंड वाला, ठीक है, ऐसे दो लैटरल कॉटिलिडॉन बाद में बन जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से जो है वो ऑक्टेंट में क्या होगा, तो अपर साइड के जो ऑक्टेंट डिवाइड होगा एंड वो उससे हार्ट शेप बनेगा, ठीक है, heart shape and which elongated, वो बाद में दो कॉटिलिडॉन में इलोंगेट हो जाएगा। तो इस तरीके से क्या होगा, तो ये एच नंबर की जो आपके डायग्राम दिख रही है तो इसमें आप इजीली यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा जो है फर्स्ट में हमने देखा था इसके अंदर, जो अब बाद में देखेंगे इसका लास्ट पॉइंट वो है एट नंबर का, the enlargement of hypocotyl and cotyledons. ये क्या होगा, हाइपोकॉटिल एंड कॉटिलिडॉन्स के एनलार्जमेंट होंगी, result in the curved embryo and which appears as horseshoe shape, मतलब कि वो एम्ब्रियो का साइज हो जाएगा, कर्व हो जाएगा, ये वाला ऐसा, ओके, हॉर्सशू शेप में दिख जाएगा वो, ठीक है। तो इस तरीके से जो बाद में ये दो कॉटिलिडॉन बने थे, लेकिन वो बाद में क्या होगा, हाइपोकॉटिल एंड कॉटिलिडॉन ये दोनों भी, ये देखो ये हाइपोकॉटिल एंड ये कॉटिलिडॉन, ये दोनों भी क्या हो जाएगा इसके अंदर कर्व हो जाएगा, ठीक है, मतलब कि ये दोनों ऐसे हो जाएंगे और ऐसे हो जाने के बाद देखो ऐसे हार्ट शेप जो है, horseshoe shape, horseshoe shape structure जो है फॉर्म हो जाएगा एम्ब्रियो का, ठीक है। तो सबसे पहले हमने देखा था इसमें जो है वो प्रो एम्ब्रियो फॉर्म हुआ, उसके बाद डिवीजन हुआ उसके अंदर, ठीक है। तो फर्स्ट में एम्ब्रियो था, उसके बाद प्रो एम्ब्रियो बना, मतलब कि दो सेल का स्ट्रक्चर प्रो एम्ब्रियो, उसके बाद अपर की जो ऑक्टेंट है उसमें जो डिवीजन हो गया, ठीक है। तो ये देखो A B C D and ये डी नंबर की यहाँ पर देखो इस तरीके से। उसके बाद ये एंटी मतलब कि ये देखो एंडोस्पर्म है, एम्ब्रियो है, ठीक है। तो इसमें जो है बाद में और यहाँ पर क्या हुआ तो डिवीजन हुआ, ऐसा स्ट्रक्चर फॉर्म हुआ हार्ट शेप, जो एम्ब्रियो है एम्ब्रियो का स्ट्रक्चर फॉर्म हुआ, उसके बाद ये एम्ब्रियो का स्ट्रक्चर फॉर्म हुआ। तो इस तरीके से आपको सीक्वेंस ध्यान में रखना है। तो इसके अंदर ए बी सी है, इसके बाद में डी ई एफ, उसके बाद ये जी एंड ये एच। तो इस तरीके से आपको जो है वो फोर मार्क लेने के लिए इतना आपको लिखना पड़ेगा एंड ये डायग्राम्स आपको ड्रॉ करने पड़ेंगे। तो मैं आपको इजीली ये जो है ये नहीं करके भी समझा सकता था, लेकिन मुझको ऐसा, मेरे को ऐसा लगा कि आपको जो है वो समझ में आना चाहिए कि हमको फोर मार्क लेने के लिए कितना लिखना पड़ेगा एंड कैसे डायग्राम्स को ड्रॉ करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपको जो है मैंने थोड़ा इसको एडिट करके ऐसे डायग्राम बनाया है जिससे क्या होगा तो ये आपको थोड़ा समझ में आएगा, ठीक है, कैसा सीक्वेंस होता है।
तो ये हो गया हमारा ये 18 नंबर का क्वेश्चन। उसके बाद जो 19 नंबर का क्वेश्चन है हमारा वो है describe three types of reproductions in lower plants, जिसमें कि बडिंग है, स्पोरुलेशन है। Illustrate your answer with the suitable diagram, मतलब कि आपको डायग्राम निकालनी है। तो देखो सबसे पहले है बडिंग। तो बडिंग हमको पता है it is a type of asexual reproduction. बोले तो इसमें जो है गैमेट्स इन्वॉल्व नहीं होते, ये असेक्सुअल टाइप का रिप्रोडक्शन होता है। And it is of very common occurrence in the unicellular organism. जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो सिंगल सेल से बनते हैं, उस ऑर्गेनिज्म के अंदर बडिंग जो है वो बहुत ज़्यादा तरीके से होता है। मतलब कि इसके अंदर रिप्रोडक्शन का टाइप है वो बडिंग, जो कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो है उसके अंदर होता है। जैसा कि एग्जाम्पल है yeast. And it is observe in unfavourable condition, मतलब कि जब अनफेवरेबल कंडीशन होती है तभी ये बडिंग होता है। एंड मोस्ट मदर सेल्स, यहाँ पर क्या होगा, most mother cells produce small outgrowth in which is called as bud. तो बड क्या है, तो बडिंग में क्या होता है, तो सबसे पहले जब अनफेवरेबल कंडीशन आती है, मतलब कि जब सफिशिएंट लाइट, मतलब खाना नहीं होता, रिसोर्सेस नहीं होते अच्छी तरीके से, तब क्या करता है, जो मदर सेल्स होती है ना उसके अंदर एक स्मॉल आउटग्रोथ आती है। उसके बाद वो आउटग्रोथ जो आगे बढ़ती है, मतलब कि बहुत सारे दो तीन आउटग्रोथ आते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, तो बडिंग बोलते हैं। और जब फेवरेबल कंडीशन वापस आ जाती है, bud may be one और मोर, मतलब कि ये एक या फिर एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं। बाद में ये एवरी बर्ड जो है वो बाद में क्या हो जाएगा, तो अपने मदर बॉडी से डिटैच हो जाएगा, ठीक है। तो ये मदर बॉडी, ये सेकंड, ये, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड, बोले तो थ्री बर्ड यहाँ पर फॉर्म हो गए और ये थ्री बर्ड बाद में न्यू इंडिविजुअल बन जाएँगे। इस तरीके से मदर से बाद में थ्री न्यू बन गए, मतलब कि रिप्रोडक्शन हो गया। और इस रिप्रोडक्शन के अंदर गैमेट्स इन्वॉल्व नहीं है, इसलिए ये असेक्सुअल टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन है। तो इस तरीके से आपको बडिंग को बताना है, उसके बाद इसके डायग्राम्स ड्रॉ करनी है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा बडिंग। उसके बाद है स्पोर फॉर्मेशन, और उसको हम स्पोरुलेशन बोलते हैं। स्पोर फॉर्मेशन को ही स्पोरुलेशन बोलते हैं। तो it is a type of asexual reproduction. ये भी असेक्सुअल रिप्रोडक्शन टाइप है, because आपको क्वेश्चन में ही है, आपको असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइप्स बताने हैं, ठीक है। इसलिए ये असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का टाइप है स्पोर फॉर्मेशन और sporulation. And it is of very common occurrence in the lower plants. Lower plants के अंदर ये बहुत ज़्यादा होता है। तो बडिंग जो है वो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर बहुत ज़्यादा देखा जाता है, और स्पोर फॉर्मेशन ये जो है वो lower plants के अंदर बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। उसके बाद it it occurs by the production of motile zoospore. ये कैसा होता है, तो मोटाइल जूस्पोर फॉर्म करते हैं। जूस्पोर बोले तो क्या, तो ये मोटाइल, मोटाइल बोले तो मूवमेंट करने वाले, जूस्पोर बोले तो ऑर्गेनिज्म ने फॉर्म किए गए स्पोर्स। तो देखो आप ये जूस्पोर्स, और ये कैसे होते हैं, मोटाइल, मोटाइल बोले तो मूवमेंट कर सकते हैं, ठीक है। Because ये ऐसा ये, ये जो स्ट्रक्चर है ना, ये ऐसा मतलब कि ये जो थ्रेड लाइक, इसको हम बोलते हैं फ्लैजेला, और ये फ्लैजेला लोकोमोटरी ऑर्गन है जो कि लोकोमोशन में हेल्प करता है, कि ये जूस्पोर को एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक जाने के लिए जो है वो लोकोमोशन में ये फ्लैजेला हेल्प करता है, इसकी ऐसी मूवमेंट होती है और बाद में ये जो है वो आगे बढ़ता है। तो इस तरीके से ये क्या है, तो ये बाद में क्या ऑर्गेनिज्म फॉर्म करेंगे, मोटाइल जूस्पोर, जूस्पोर फॉर्म करेंगे, लेकिन कैसे, मोटाइल, जो कि मूवमेंट कर सकते हैं। Then flagellated zoospore When liberated can grow, बाद में जो है क्या होंगे, ये लिबरेटेड बोले तो बाहर गिर जाएंगे। इस तरीके से पेरेंट सेल के अंदर क्या होगा, तो ये पेरेंट सेल को हम जूस्पोरेंजियम बोलेंगे, जिसके अंदर क्या फॉर्म होगा तो जूस्पोर। सो जूस्पोर जिसके अंदर फॉर्म होगा वो होगा जूस्पोरेंजियम, और ये जूस्पोरेंजियम की जो वॉल है वो ब्रेक डाउन हो जाएंगी, यहाँ से ब्रेक डाउन हो गई और ये जूस्पोर बाहर गिर गए, और अपने जो ईच अपना जो मतलब जो हर एक जूस्पोर है उससे बाद में न्यू ऑर्गेनिज्म बन गया। तो इस तरीके से ये रिप्रोडक्शन हो गया विदाउट गैमेट फॉर्मेशन, बोले तो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ठीक है, तो biflagellated zoospore are form in algae, तो ये अलगी के अंदर होती है। बायफ्लैजिलेटेड बोले तो बाय बोले तो दो एंड फ्लैजिलेटेड बोले तो फ्लैजेला, अलगी में देखता है कौन से अलगी, क्लाइमेडोमोनास। ठीक है, तो ये हो गया स्पोर फॉर्मेशन और स्पोरुलेशन। उसके बाद जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में, वो है describe the process of double fertilization. ठीक है, तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है। तो अभी देखो डबल फर्टिलाइजेशन बोले तो क्या होता है, फर्टिलाइजेशन बोले तो fusion of male gamete and female gamete, male gamete and female gamete जी जिस प्रोसेस में मिल जाते हैं, फ्यूज हो जाते हैं, बोले तो मिलना, एक दूसरे के अंदर चले जाते हैं ना, उसको हम बोलते हैं फर्टिलाइजेशन। और ये एंजियोस्पर्म के अंदर होता है, उसको हम डबल फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। सो, ये जो डबल फर्टिलाइजेशन है ये आपको फोर मार्क के लिए है, because आपको जो है वो फोर मार्क के लिए है, मतलब कि ये लॉन्ग आंसर क्वेश्चन है और इसके अंदर आपको ज़्यादा से ज़्यादा लिखना होगा, प्लस आपको डायग्राम ड्रॉ करनी पड़ेगी। तो देखो डबल फर्टिलाइजेशन मतलब क्या होता है, तो दो बार फर्टिलाइजेशन होना, तो कैसे होना, तो देखो so out of two male gamete produce by the male gametophyte, जो मेल गैमेटोफाइट होता है ना वो दो मेल गैमेट प्रोड्यूस करता है इन एंजियोस्पर्म, मतलब कि ऐसे प्लांट जिसके अंदर सीड क्लोज होती है, सीड बाहर की तरफ नहीं होती, उसको हम एंजियोस्पर्म बोलते हैं। और ये एंजियोस्पर्म के अंदर जो है वो डबल फर्टिलाइजेशन होता है, जिसके अंदर जो मेल गैमेटोफाइट है वो क्या करेगा, तो दो मेल गैमेट फॉर्म करेगा। ठीक है, तो दो मेल गैमेट फॉर्म हो जाएंगे। तो वाला जो मेल गैमेट है वो कहाँ पर मिलेगा, तो फीमेल गैमेट से मिल जाएगा, और सेकंड जो है वो सेकेंडरी न्यूक्लियस से बनेगा, because जो मेल गैमेट है वो दो होते हैं, उसको हम बोलेंगे डबल फर्टिलाइजेशन, because यहाँ पर दो मेल गैमेट है और दो बार फर्टिलाइजेशन हुआ, मतलब कि fusion of male gamete and female gamete, इसलिए यहाँ पर डबल फर्टिलाइजेशन इसको बोलते हैं। Since both the male gamete take part in the fertilization and fertilization occur twice is called as double fertilization. यहाँ पर दो बार फर्टिलाइजेशन हुआ और दो गैमेट यहाँ पर इन्वॉल्व हुए, male gamete and female gamete इस फर्टिलाइजेशन में, इसलिए इसको हम डबल फर्टिलाइजेशन कहते हैं। During the double fertilization the pollen tube on reaching the ovule, जब पोलन ट्यूब ओव्यूल को रीच करती है ये वाली, मतलब कि ये पोलन ग्रेन यहाँ पर आ जाएंगे, बाद में ऐसे पोलन ट्यूब फॉर्म हो जाएंगे, और जब ये ओव्यूल को मिलेगी तब क्या होगा, the embryo sac through micropylar, ये जो माइक्रोपिलार ये एम्ब्रियो सैक है इसकी नीचे वाली साइड होती है माइक्रोपिलार, ये देखो माइक्रोपिलार उस साइड के अंदर चला जाएगा through the micropylar and it burst, break हो जाएगा। In one of the synergids owing to this the male gamete is contain in the pollen tubes are set free, और जो मेल गैमेट है वो सेट फ्री हो जाएंगे, because यहाँ पर इसके अंदर देखो आप सिनर्जिड्स होते हैं जो कि एनाट्रोपस ओव्यूल है, इसके अंदर का जो स्ट्रक्चर होता है ना उसको हम ओव्यूल बोलते हैं, वो एनाट्रोपस होता है एंजियोस्पर्म के अंदर, ओके, जिसका माइक्रोपिलार जो है वो नीचे के साइड में होता है और चलाजा ऊपर की साइड में होता है। ठीक है, तो इस तरीके से जो है वो डबल फर्टिलाइजेशन होगा। और देखते हैं बाद में हमको पढ़ना है।
उसके बाद देखो आपको क्या बताना है। Out of two male gamete one unites, one मिल जाएगा किसके साथ, एक के साथ, और फीमेल गैमेट हम उसको बोलते हैं। And other unites with secondary nucleus of the embryo sac forming a triploid, बोले तो ट्रिपल फ्यूजन न्यूक्लियस। मतलब कि जो सेकंड वाला जो बनेगा, मतलब कि जो सेकंड वाला मेल गैमेट सेकेंडरी न्यूक्लियस से जो जाकर फ्यूज हो जाएगा एंड बाद में जो है वो ट्रिप्लॉइड और ट्रिपल फ्यूजन न्यूक्लियस बन जाएगा, उसको हम प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस बोलते हैं, ठीक है। तो ट्रिप्लॉइड या फिर ट्रिपल फ्यूजन न्यूक्लियस को ही हम प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस बोलते हैं, जो कि second male gamete secondary nucleus से जो फॉर्म होता है तब ये फॉर्म हो जाता है फ्यूज हो जाने के बाद, ठीक है। तो इस तरीके से जो है फॉर्म हो जाएगा। The process involving the fusion of one male gamete with the egg nucleus, जो फर्स्ट वाला जो मेल गैमेट है वो एक के साथ जो है वो कंबाइन हो जाएगा, फ्यूज हो जाएगा, उसको हम क्या बोलेंगे, तो इसको जो है सिंगैमी बोलेंगे, ठीक है, syngamy. Okay, result in the formation of diploid zygote, उसको हम क्या बोलेंगे, सिंगैमी। देखो बिकॉज ये मेल गैमेट हेप्लॉइड है और ये न्यूक्लियस भी हेप्लॉइड है, और दोनों मिल जाएंगे तो डिप्लॉइड बन जाएगा, इसलिए यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, जाइगोट बनाएंगे। तो ऐसा जाइगोट बनेगा डिप्लॉइड, बिकॉज दोनों हेप्लॉइड हेप्लॉइड रहेंगे, दोनों मिल जाएंगे तो डिप्लॉइड बन जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होगा, जो एक न्यूक्लियस है वो भी क्या होगा, तो हेप्लॉइड होगा एंड मेल गैमेट भी हेप्लॉइड, बोले तो वन सेट ऑफ क्रोमोसोम, इसके अंदर वन सेट और इसके अंदर भी वन सेट, बोले तो हेप्लॉइड एंड हेप्लॉइड, उसको हम एन से डिनोट करते हैं, ठीक है, एन से। और ये दोनों जब फ्यूज हो जाएंगे तो टू एन बन जाएगा, बोले तो डिप्लॉइड, बिकॉज इसके अंदर दो सेट होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से जो है वो जाइगोट बन जाएगा डिप्लॉइड एंड उसको हम बोलेंगे syngamy. And the reproductive process in which non motile male nuclei are carried to the egg cell through the pollen tube called as siphonogamy. Siphonogamy किसको बोलेंगे, जब जो है यहाँ पर एंथर मतलब कि पोलन ग्रेन यहाँ पर आएंगे, उसके बाद ये मतलब ट्यूब से, पोलन ट्यूब से उसको कैरी किया जाएगा ना, उसको हम बोलेंगे सिफेनोगैमी। जब motile male nuclei carried by the egg cell through the मतलब कि पोलन ट्यूब, ये जो है ये एक सेल की तरफ जाएंगे लेकिन पोलन ट्यूब जो पोलन ट्यूब है उसके थ्रू जाएंगे, उसके अंदर से जाएंगे, इसको हम बोलेंगे साइफेनोगैमी। तो बहुत सिंपल है सिफेनोगैमी, ठीक है। तो जब पोलन ग्रेन जो है वो, वो मतलब कि एक के तरफ बढ़ते हैं through the pollen tube, pollen tube के अंदर से, उसको हम बोलेंगे सिफेनोगैमी, ठीक है। तो ये हो गया सिफेनोगैमी। उसके बाद देखो after fertilization zygote develop into embryo. After fertilization क्या होगा, तो जाइगोट एम्ब्रियो के अंदर डेवलप हो जाएगा and certain changes takes place and in ovule leading to the development of seed, और बाद में क्या बन जाएगा, सीड बन जाएगा। तो इस तरीके से जो है वो डबल फर्टिलाइजेशन होगा। सो उसके बाद जो है मैं आपको थोड़ी ये डायग्राम समझाता हूँ। सबसे पहले ये पोलन ग्रेन जो है वो यहाँ पर स्टिग्मा पे गिर जाएगा, ठीक है। जो स्टिग्मा क्या है, तो फीमेल का पार्ट होता है, ओके, स्टिग्मा स्टाइल ओवरी जिसको हम कार्पेल बोलते हैं, मतलब कि दोनों तीनों को मिला के। तो यहाँ से पोलन ग्रेन जो है नीचे आएगा एंड ये ओव्यूल में जाएगा, ठीक है। ये सिनर्जिड्स को ब्रेक डाउन करके ब्रस्ट करेगा एंड बाद में वो फ्रीली साइटोप्लाज्म के अंदर मूव होगा, ओके। और एक जो मेल गैमेट है वो कहाँ पर फ्यूज हो जाएगा, तो फीमेल गैमेट से, ठीक है। तो फीमेल गैमेट के साथ फ्यूज होएगा, उसको हम क्या बोलते हैं, तो सिंजेमी बोलते हैं, syngamy, okay. And second male gamete जो है वो सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ फ्यूज आएगा, सेकेंडरी न्यूक्लियस, और उसको हम बोलते हैं ट्रिपल फ्यूजन। तो ये आपको ध्यान में रखना है। ओके, उसको हम क्या बोलते हैं, ट्रिपल फ्यूजन। ये सेकंड मेल गैमेट, ये फर्स्ट मेल गैमेट। यहाँ पर दो मेल गैमेट होते हैं और दो बार फर्टिलाइजेशन होता है, इसलिए इसको डबल फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। तो ये नीचे वाली, ये एनाट्रोपस ओव्यूल होता है, जिसकी नीचे वाली साइड को हम माइक्रोपिलर बोलते हैं, ऊपर वाली जो होती है उसको चलाजल साइड बोलते हैं। और इसके अंदर seven cell eight nuclear structure होता है, ठीक है, seven cell and eight nuclear structure. तो ये जो seven cell eight nuclear structure है ये कैसे देखो, तो एट सेल्स कैसे देखो, ऊपर में थ्री एंड नीचे में थ्री एंड बीच में एक, बोलो तो ये कितना हो जाएगा एट, ठीक है। तो ये टोटल जो है वो सेवन बन जाएगी, सेवन सेल। लेकिन जो बीच में की सेल होती है उसके अंदर दो न्यूक्लियस होते हैं, इसलिए यहाँ पर seven cell and eight nuclear structure बन जाएगा। सेवन सेल रहेंगे तो सेवन न्यूक्लियर रहेंगे, नहीं, जो बीच में की जो सेल होती है उसके अंदर दो न्यूक्लियर होती है, इसलिए यहाँ पर seven cells eight nuclear structure form हो जाएगा। और वो होगा उसके अंदर जो है वो सिनर्जिड रहेंगे। फर्स्ट में जो है वो देखो आप, यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ सिंपल में, ऐसा यहाँ पर ओव्यूल होता है, ऊपर के अंदर थ्री सेल्स होते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, तो एंटीपोडल्स बोलते हैं। और नीचे जो है यहाँ पर एक सेल होता है, इसके बाजू में दो होते हैं, उसको हम सिनर्जिड बोलते हैं, ठीक है, इसको हम सिनर्जिड बोलते हैं। इसको ऊपर के वाले जो है वो एंटीपोडल होते हैं, ठीक है, एंटीपोडल। एंड बीच में जो एक सेल होती है उसके दो न्यूक्लियस होते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर मतलब कि सेवन सेल बन जाएंगे, लेकिन न्यूक्लियस इसमें जो है वो एट होंगे, बिकॉज बीच वाले सेल में दो न्यूक्लियस होंगे। तो इस तरीके से डबल फर्टिलाइजेशन आपको एक्सप्लेन करना है। तो ये हो गया हमारा टेस्ट, मतलब कि जो टेस्ट हुई थी उसके आंसर शीट का पार्ट टू, और इसमें हमने पूरा का पूरा टेस्ट फर्स्ट जो है वो एक्सप्लेन करिए अच्छे से, डिटेल में एक्सप्लेन किया है। ज़्यादा टाइम लगा है मेरे को इसको बनाने में, लेकिन जो है आपको जो है डिटेल मैंने एक्सप्लेन किया है, आपको कोई भी डाउट नहीं रहे, इसलिए मैंने प्रेजेंटेशन आपको जो है आपके हिसाब से बनाया है। तो ये हो गया हमारा आंसर शीट का पार्ट टू। सो तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, एंड साथ ही साथ वीडियो को जो है अपने फ्रेंड के साथ प्लीज़ शेयर करो। So thanks for watching Biostudy with Nikhil YouTube channel. Please like and subscribe to our channel. Thank you so much.